Hello my dear friends, welcome to our channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 9th अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में हम 10 मिनट में top 10 important current affair discuss करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और अगर आप हमारे वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पेज को भी फॉलो कर दीजिए। तो देखिए first question, who launches anti human trafficking cell. तो देखिए जो anti human trafficking cell launch हुआ है तो इसको किसने लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया है एनसीडब्ल्यू यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, ठीक है, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन इसने लॉन्च किया है जो एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सेल। तो इसको जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है इसको रोकने के लिए जो एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सेल का लॉन्च किया लॉन्च किया गया है। और देखिए जो एनसीडब्ल्यू यानी कि जो होता है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1992 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके जो अभी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं ललिता ललिता कुमार मंगलम, ठीक है, ललिता कुमार मंगलम इसके जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। तो जो human anti human trafficking cell को लॉन्च किया है एनसीडब्ल्यू जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। फिर देखिए which of the following bank implemented the positive pay system. तो देखिए जो कौन से बैंक ने पॉजिटिव पे सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया है, तो देखिए इसको इम्प्लीमेंट किया है पीएनबी ने, पंजाब नेशनल बैंक। तो ये देखिए जो पॉजिटिव पे सिस्टम होता है तो ये इसने कंपलसरी कर लिया है, कंपलसरी इम्प्लीमेंट किया है जो 10 लाख से ऊपर के जो चेक होते हैं इनके लिए। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो जितने भी इंफॉर्मेशन होते हैं इनको क्रॉस चेक किया जाएगा, ठीक है, क्रॉस चेक किया जाएगा। और इसको जो फ्रॉड से, जो अपने कस्टमर को फ्रॉड से बचाने के लिए ये जो सिस्टम है इसको इम्प्लीमेंट किया गया है। और देखिए बात करें पीएनबी का, तो पीएनबी का जो इसको फाउंडेशन हुआ था इसका नाइनटीन जो एटीन नाइन्टी फोर में, और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और इसके जो एमडी एंड सीईओ हैं ये हैं अतुल कुमार गोयल, ठीक है। और इस बैंक का जो टैगलाइन है the name you can bank upon, ठीक है, the name you can bank upon. फिर देखिए which of the following state government will receive a loan of rupees 7500 crore from World Bank and AIIB। तो देखिए वर्ल्ड बैंक एंड AIIB से कौन से राज्य सरकार जो एक लोन करेगा 7500 करोड़ का, तो देखिए ये है गुजरात, ठीक है। तो गुजरात में जो है जो इसका एक प्रोजेक्ट है Gujarat government's mission school of excellence, ठीक है, Gujarat government's mission school of excellence, इस प्रोजेक्ट के लिए गुजरात जो है ये वर्ल्ड बैंक एंड AIIB से जो लोन करेगा 7500 करोड़ का। तो देखिए यहाँ पर बात करें गुजरात की, तो गुजरात के जो सीएम हैं भूपेंद्र भाई पटेल, ठीक है, सीएम है भूपेंद्र भाई पटेल, और इसके जो गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। और देखिए जो वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये है वाशिंगटन डीसी में, और इसको फोर्टी फोर में एस्टेब्लिश किया गया था और अभी इसके जो प्रेसिडेंट हैं डेविड मालपस। और इस तरह जो बात करें ए आई आई बी का, तो इसका फुल फॉर्म है जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये है बीजिंग में, चाइना के बीजिंग में है। और इसके जो हेड हैं ये कौन है? जीन लिकन, ठीक है, जीन लिकन। और इसको एस्टेब्लिश किया गया था 2016 में। फिर देखिए, which of the following singer won Grammy award 2022 for a colourful world in the best children's album category. तो देखिए इनमें से कौन से सिंगर ने एक जो ग्रैमी अवार्ड 2022 जीता है एक ए कलरफुल वर्ल्ड के लिए, तो ये हैं फाल्गुनी शाह, ठीक है, फाल्गुनी शाह जो कि एक इंडियन अमेरिकन सिंगर हैं, तो इनको मिला है Grammy award 2022 for a colourful world in the best children's album category. फिर देखिए, HAL signed MOU with which country to convert civil passenger aircraft to multi mission tanker transport aircraft in India. तो देखिए हाल जो कि है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, तो इसने एक एमओयू साइन किया है कौन से कंट्री के साथ, जिसमें क्या होगा, जो सिविल पैसेंजर एयरक्राफ्ट हैं इनको multi mission tanker transport aircraft में कन्वर्ट किया जाएगा। तो देखिए जो हाल ने साइन किया है इसराइल के साथ, इसराइल के जो इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज, ठीक है, इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ इसने जो एमओयू साइन किया है, तो इसमें क्या होगा, जो सिविल पैसेंजर एयरक्राफ्ट हैं इनको multi mission tanker transport aircraft में कन्वर्ट किया जाएगा। तो देखिए बात करें हाल की, तो हाल का फुल फॉर्म है जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, और इसको 1940 में एस्टेब्लिश किया गया था। और इसके जो चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ये कौन है, ये हैं आर माधवन, ठीक है, आर माधवन इसके जो सीएमडी हैं। और बात करें इसराइल की, तो इसराइल का जो कैपिटल है जेरूसलम, ठीक है, इसराइल का कैपिटल है जेरूसलम, करेंसी है सेकेल, सेकेल है इसका करेंसी। और इसके जो पीएम है ये है नाफ्ताली बेनेट, ठीक है, पीएम है नाफ्ताली बेनेट। और जो प्रेसिडेंट कौन है, प्रेसिडेंट है आइजैक हर्जोग, ठीक है, आइजैक हर्जोग इसके जो प्रेसिडेंट हैं। तो ये सब आपको पता होना चाहिए। फिर देखिए, which institute of India ranked in top hundred of QS world university ranking 2022। तो अभी जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 का लिस्ट आया है, तो इसमें टॉप 100 में कौन से दो इंडियन इंस्टीट्यूट हैं, तो देखिए ये है, एक है आईआईटी मुंबई और आईआईटी दिल्ली, ठीक है, बोथ बी एंड सी, ये ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। IIT Mumbai and IIT जो दिल्ली है, आईआईटी मुंबई ये है 65 नंबर पर और आईआईटी दिल्ली जो है ये है 72 नंबर पर। और देखिए जो इसमें जो ये रैंकिंग हुआ है, तो इसमें टोटल 5 सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इसको रैंकिंग किया गया है। तो वो सब्जेक्ट कौन कौन से हैं, एक है आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटी, ठीक है, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटी, और एक है इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, और है लाइफ Science एंड मेडिसिन, और एक है नेचुरल Science, और एक है सोशल Science एंड मैनेजमेंट। ठीक है, एक है arts and humanity, engineering and technology, फिर है जो लाइफ Science एंड मेडिसिन, फिर जो है नेच-, ने, जो नेचुरल Science, और एक है सोशल Science एंड मैनेजमेंट। तो ये पांच सब्जेक्ट में इसको रैंकिंग किया गया है। और जो नंबर वन पर है जो इस लिस्ट में, ये है मस्कट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और नंबर टू पर है द यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, ठीक है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है नंबर टू पर। और नंबर थ्री की बात करें तो यहाँ पर दो यूनिवर्सिटी हैं, एक है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और एक है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, ये दोनों नंबर तीन पर हैं। फिर देखिए, recently a book Tiger of Drass Captain Anuj Nair 23 Kargil hero released, who is the author of the book. तो देखिए हाल ही में एक बुक रिलीज हुआ है जिसका नाम है tiger, tiger of Drass Captain Anuj Nair 23 Kargil hero. तो देखिए इस बुक को लिखा है मीना नायर एंड हिमंत सिंह शेखावत। तो ये दोनों ने जॉइंटली इसको लिखा है। मीना नायर जो है ये कैप्टन अनुज नायर के माँ हैं और हिमंत सिंह शेखावत, इन दोनों ने लिखा है। और देखिए यहाँ पर जो हरीश मेहता है इनका भी एक बुक रिलीज हुआ था जिसका नाम है द मैवरिक इफेक्ट, ठीक है, द मैवरिक इफेक्ट जिसको लिखा है हरीश मेहता। तो जो drag tiger of Drass Captain Anuj Nair 23 Kargil hero, तो इसको लिखा है मीना नायर एंड हिमंत सिंह शेखावत, हिम्मत सिंह शेखावत। फिर देखिए the ninth edition of Khanjar 2022 was held between India and which country. तो देखिए जो खंजर एक्सरसाइज जो एक बायलैटरल एक्सरसाइज है ये अभी जो 2022 में इसका नाइन्थ एडिशन हो गया है। तो इसको इंडिया और कौन कौन से कंट्री के साथ ये एक्सरसाइज प्रैक्टिस होता है, तो इसको जो इंडिया एंड किर्गिस्तान के साथ ये एक्सरसाइज संपन्न हुआ है। तो देखिए जो किर्गिस्तान की बात करें तो किर्गिस्तान का जो कैपिटल है ये है बिश्केक, ठीक है, बिश्केक। और यहाँ का जो करेंसी है, करेंसी है इसका सोम, ठीक है। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं ये हैं सदैर जेपोरोव, ठीक है, सदैर जेपारोव इसके जो प्रेसिडेंट हैं, ठीक है दोस्तों। और जो ये खंजर 2022 है ये एक जॉइंट स्पेशल फोर्सेस एक्सरसाइज है और इसको कहाँ पर किया गया है, ये हुआ है हिमाचल प्रदेश के बाकलो में, ठीक है, बाकलो में ये एक्सरसाइज को किया गया है। फिर देखिए और कुछ इंपॉर्टेंट जो एक्सरसाइज होते हैं इंडिया के साथ, जो है एक है संप्रीति इंडिया और बांग्लादेश के बीच में होता है, मित्र शक्ति होता है इंडिया और श्रीलंका के बीच में, सूर्य किरण नेपाल के साथ होता है, सिम्बेक्स होता है सिंगापुर के साथ, और जो वज्र प्रहार ये यूएस के साथ होता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो बायलैटरल एक्सरसाइज होते हैं तो इनको आप याद रखना है। फिर देखिए which country launches a satellite Gaofen 303 for earth observation. तो देखिए यहाँ पर एक जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का जो लॉन्च हुआ है गाओफेन 303, तो इसको कौन से देश ने लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया करने वाला देश है चाइना। ठीक है, तो चाइना ने अभी लॉन्च किया है एक सैटेलाइट जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जिसका नाम है गाओफेन 303। तो इसको लॉन्च किया गया है जो चाइना का जो रॉकेट लॉन्चिंग जो सैटेलाइट लॉन्च सेंटर है जिसका नाम है जिउक्वान, ठीक है, जिउक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर। तो यहाँ से चाइना ने लॉन्च किया है और इसको ये जो रॉकेट है जिस रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया है इसका नाम है लॉन्ग मार्क फोर सी। ठीक है, लॉन्ग मार्क फोर सी से लॉन्च किया गया है। और बात करें चाइना की, तो चाइना का जो कैपिटल है बीजिंग और इसका जो करेंसी है रेनमिनबी और इसके जो प्रेसिडेंट है जी जिनपिंग। ठीक है, फिर देखिए which of the following state launches मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। तो मध्य प्रदेश के जो सीएम हैं जो शिवराज सिंह चौहान, ठीक है, शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने लॉन्च किया है मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना। तो इसमें क्या होगा, 1 लाख से लेकर 50 लाख तक के जो लोन इसमें दिया जाएगा। ठीक है, 1 लाख से 50 लाख तक का लोन दिया जाएगा। देखिए बात करें मध्य प्रदेश की, तो इसमें जो इसके चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और इसके जो गवर्नर हैं ये हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल और इसका कैपिटल है भोपाल। ठीक है, तो दोस्तों यहीं पर यह वीडियो खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पेज को भी लाइक और फॉलो कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।